मैं शशि यादव, बिहार राज्य आशा कार्यकर्ता संघ गोप गुट एक टू की राज्य अध्यक्ष। बहनों, आज मैं दरभंगा में थी। दरभंगा में ज़बरदस्त तरीके से मजदूर अधिकार सम्मेलन यहाँ के तमाम क्षेत्र के लोग, चाहे वो आशा कार्यकर्ता, फैसिलिटेटर, ये भी अच्छी संख्या में थी और रसोईया बहनें थीं, आंगनबाड़ी थीं, एएनएम बहनें जो अभी हड़ताल में हैं वो थीं, कार्यपालक सहायक थे, का, मतलब डाटा एंट्री ऑपरेटर थे, शिक्षक थे, एम्बुलेंस कर्मी जो अभी यहाँ दरभंगा में और भी जगह हड़ताल पे हैं तो एम्बुलेंस कर्मी के नेता लोग थे। तो इस तरह से ये निर्माण मजदूर के लोग थे, मनरेगा मजदूर के लोग थे। इस तरह से इतनी बड़ी संख्या में लोग थे कि हॉल बहुत छोटा पड़ गया, आधे से ज़्यादा लोग बाहर में थे। और ज़बरदस्त रूप से आशा और आशा फैसिलिटेटर बहनों में उत्साह है कि जो आज हम लोगों को जो पिछला बकाया मिला है, फैसिलिटेटर बहनों का बढ़ा हुआ पैसा मिला है, इसको लेकर के और जो हम लोग लगातार लड़ रहे हैं, कुछ कुछ जीतें हासिल कर रहे हैं, तो इसको लेकर के एक ज़बरदस्त लोगों में उत्साह है। हमारी रसोईया बहनें जिनको, जिनका कि अभी तक कोई पैसा नहीं बढ़ा है, तो रसोईया बहनों का आंदोलन हम लोग 24 तारीख को पटना में प्रदर्शन है, उसको लेकर के तैयारी कर रहे हैं और रसोईया बहनों का भी पैसा बढ़ेगा। यानी कि हम लोग तमाम कर्मचारी से लेकर के हर तबके के सवालों को मजबूती से हम लोग उठा रहे हैं। और अब एक जो सवाल लगातार हमारी फैसिलिटेटर बहनों के दिमाग में गूंज रहा है कि जो सोलह हज़ार रुपया आशा का आया है तो हम लोगों का नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। कल मैंने बात की थी कार्यपालक निदेशक जी से, कल नहीं, कल तो शनिवार था, इसके पहले जो हमने बात किया था शुक्रवार को बात की थी, तो उन्होंने बताया कि मात्र अभी पैंतीस हज़ार आशा का गया है और बाकी अब धीरे धीरे करके, क्योंकि शनि और रविवार छुट्टी हो गया, कल परसों भी मुहर्रम का ही अस्त व्यस्त रहेगा, तो इसके बाद इन छुट्टियों के बाद सारे सारी आशा को भी जिनका भी बकाया था, जो भी उस समय आशा कार्यरत थी, उनका पैसा जाएगा और फैसिलिटेटर बहनों का भी पैसा जाएगा। इसलिए फैसिलिटेटर बहनें परेशान ना हो, जो भी बकाया था वो बकाया जाएगा। कुछ जो पहले मिल चुका था वो काट करके जो बचा हुआ है वो जा रहा है और वो सब सबको मिलेगा। हाँ, जो नए बहाली हुई हैं, बीस के बाद जिनकी बहाली हुई है, उन बहनों को, उन आशा बहनों को नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तो उस समय थी ही नहीं। नई बहाली में है, जिनका बीस में, इक्कीस में बहाली हुई है तो उनको नहीं मिलेगा। इसलिए आप लोग भी परेशान ना हो, जो जहाँ नहीं मिला है वहाँ भी हमारी आशा बहनें परेशान है कि हम लोगों को नहीं मिला है। किसी प्रखंड में कुछ ही आशा को मिला है, इसलिए भी परेशान हैं। तो आप परेशान मत होइए, एक एक करके जा रहा है, एक एक लॉट करके जाता है, तो वो एक लॉट करके बना करके लोग डाल रहे हैं, पैसा जा रहा है, सबको मिल जाएगा, जो बकाया है वो सबको मिल जाएगा। अब एक सवाल जो मजबूत सवाल है, प्रमुख सवाल है कि कैबिनेट होना, ये कैबिनेट अब इस बार के भी कैबिनेट में नहीं हुआ है। हम लोग फिर मिलेंगे प्रधान सचिव से और बात करेंगे कि क्या बात है, कैबिनेट क्यों नहीं हो रहा है। मुख्यमंत्री से कोशिश करेंगे, मुख्यमंत्री से हमने मिलने का समय लिया, मांगा था, मगर नहीं मिल पाया है। अगर इस बीच में नहीं हो पाएगा तो सदन चलने के क्रम में मुख्यमंत्री जी से मुलाकात होगी, उस समय ज़रूर सवाल जवाब पूछेंगे कि क्यों, किस वजह से आप जो तय हुआ था, जो लिखित समझौता हुआ था, उसको आप लागू नहीं कर रहे हैं, क्या कारण है, ये जानकारी ली जाएगी। और यदि नहीं अगर करेंगे तब हम लोग सत्र के बाद इस पर हम लोग विस्तार पूर्वक आंदोलन की रूपरेखा बनाएंगे। मगर पूरा विश्वास है, क्योंकि हमारी बहुत सारी बहनें निराश, आशा निराशा में ऊपर नीचे होते रहती हैं। आप समझ लीजिए कि उस समय से हम लोग इस बात को कह रहे थे कि आपका बकाया पैसा हम लोग ले करके रहेंगे, क्योंकि जो सरकार एक बार तय कर लेती है उसमें समय ज़रूर लग जाता है, मगर वो पैसा हम लोगों ने ऊपर कर लिया। ठीक है, एक दो महीने का वो काट लिया कि संकल्प पत्र पर सिग्नेचर जब उसे हुआ है तब से हम जोड़ के देंगे। चलिए, सरकार, आप मतलब सरकार के पास पैसे की इतनी कमी है, हम लोगों ने अपना काम किया हुआ पैसा आपको छोड़ दिया एक आध महीने का, कोई बात नहीं। मगर हमने, हम, हम लोगों ने, हमारा यूनियन ने कहा था, आशा संयुक्त संघर्ष मंच ने कहा था कि हमने जो तय किया है, हमने जो मांग लिया है, वो मांग आपको मिलेगा। और आज वो पैसा हम लोग चार साल के बाद वो हम लोगों ने निकलवा लिया है सरकार से। इसलिए जो लिखित समझौता हुआ है, आप एकदम निश्चिंत रहिए, समय ज़रूर लगेगा, देर ज़रूर होगी, मगर जो समझौता हुआ है उसको देना पड़ेगा। अन्यथा अगर जो समझौता से सरकार पीछे हटेगी तो ये आपराधिक कार्रवाई होती है। ये मैं साफ साफ कह रही हूँ कि अगर सरकार अपने समझौता को लागू करने से पीछे हटती है तो ये आपराधिक कानून कार्रवाई होती है और हम लोग लेबर कोर्ट में जा कर के, श्रम नियोजन कार्यालय में जा कर के हम लोग इस पर केस करेंगे कि सरकार पूरे बिहार की आशा कार्यकर्ताओं के साथ आपराधिक कार्रवाई किया है, लिखित समझौता करके और उनकी मांगे नहीं दी, दे रही है। इसलिए बहनें आप निश्चिंत रहिए, हम लोग इस इसको लेबर कोर्ट में जा कर के केस भी करेंगे और इस पर आगे का आंदोलन भी करेंगे और सदन में भी ये सवाल सवाल उठेगा। इसलिए आप लोगों को निराश होने की ज़रूरत नहीं है, ये पैसा भी हम लोग ले करके रहेंगे, आप लोग निश्चिंत रहिए। और हम लोग लगातार लड़ रहे हैं, एनएम बहनें अभी लड़ाई में हैं, उनके साथ हम लोगों को खड़ा होना है, क्योंकि आपके आंदोलन में बहुत सारे जगह एनएम बहनें आपके साथ खड़ी थी, तो आज उनकी लड़ाई है, उनका सवाल है, उनके साथ हम लोगों को खड़ा होना है। इसलिए जो कोई भी आंदोलन संविदा कर्मी, एनएम बहनें, जो कोई भी आंदोलन में है, उन आंदोलनों के पक्ष में हम लोगों को भी रहना है और हम लोग साथ मिल कर के लड़ेंगे, साथ मिल कर के जीतेंगे। हमारी रसोईया बहनों की को भी हम हम लोग जीतेंगे। इसलिए आंगनबाड़ी बहनों की भी लड़ाई है, उस, उस लड़ाई को भी हम लोग जीतेंगे। इसलिए जीते हैं और आगे जीतेंगे। इसलिए इन्हीं तमाम बातों के साथ कि हमारी आशा और आशा फैसिलिटेटर बहनें, अब आप संगठन को मजबूत बनाइए। संगठन को जो अभी आपका फंड जाना शुरू हो गया है, आप अगर संगठन था तभी इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने हासिल किया, अगर संगठन नहीं होता तो ये आज आप याद कीजिए कि आप 10 वर्षों में क्या थी और कहाँ पहुँची हैं। हम मुझे बहुत अच्छा लगता है आज जब भी हम कार्यक्रम में देखते हैं तो हमारी सभी आशा और फैसिलिटेटर के बहनों के हाथ में मोबाइल रहता है, वो रिकॉर्डिंग करती हैं, फ़ोटो खींचती हैं, वो सेल्फी लेती हैं, तो बहुत अच्छा लगता है कि हमारी आशा बहनें भी आज क्या थी, आज मोबाइल से वो सेल्फी ले रही हैं, इतनी विकसित हो रही हैं। अच्छा लगता है देख करके कि महिलाओं का समूह आगे बढ़ रहा है। आप मगर अपने पोर्टल को भरना सीखिए, अपने पोर्टल को चलाना सीखिए। जो बात आ रही है, क्योंकि ये पैसा सीधे राज्य स्वास्थ्य समिति से आपके खाते में जा रहा है, इसमें कहीं कोई कमीशन देने की ज़रूरत नहीं है। मैं पिछले बार भी मैसेज में कही थी कि बहुत सारे जगह कमीशन की बात की जा रही है, एकदम से कहीं कोई कमीशन देने की आपको ज़रूरत नहीं है, एकदम इस पर सख्ती से रोक लगाई जाए, ये आपका पैसा है। और अगर कहीं कोई हमारी बहन के बीच से ही अगर कोई इसकी दलाली का काम करती हैं अपने अधिकारियों के पक्ष में, तो उनके खिलाफ भी हम लोग कार्रवाई करेंगे। उनके खिलाफ भी अगर ये हमको पता चल जाएगा, उनका कोड पता चल जाएगा, तो हम लोग यहाँ से लिखित कार्रवाई करेंगे कि भाई इन ऐसी बहनों को, चाहे वो आशा हो चाहे वो फैसिलिटेटर हो, उनको चयन मुक्त की जाए।
इसलिए आपके बीच से कहीं कोई कमीशन खोरी की आप काम मत कीजिए, अपने अधिकारियों को इसकी लत मत लगाइए, क्योंकि अगर एक जगह आप कीजिएगा, एक आदमी कीजिएगा, पूरा संगठन बदनाम होता है, पूरी आशा और फैसिलिटेटर बदनाम होती है। क्योंकि मुझे कई जगह से रिपोर्ट मिल रहा है कि लोग कहीं पाँच सौ रुपया, कभी कहीं तीन हज़ार रुपया, कहीं दो हज़ार रुपया इस कमीशन के लिए मांगा जा रहा है कि आपका पैसा जा रहा है। आपका पैसा कोई नीचे के अधिकारियों ने नहीं दिलवाया है, ये ऊपर यूनियन ने लड़ करके आपके पैसे, आपके, आपका कमाया हुआ पैसा है। लगातार आप लड़ रही हैं। कोई कोई नेता सिर्फ कोई कह दे कि हम अकेले लड़ करके दिलवाए हैं, ये मैं भी नहीं कह सकती कि मैं अकेले लड़ के दिलवाई हूँ। आप जो लड़ रहे हैं, आपकी जो ताकत है, उस ताकत के बदौलत आपको मिल रहा है। इसलिए अपनी ताकत को, अपने संगठन को, अपने यूनियन को आप मजबूत कीजिए। ए आई सी सी टी यू का सम्मेलन होने जा रहा है, एक्टू का, जिससे हम लोग संबद्ध हैं, इसका राष्ट्रीय सम्मेलन होगा। मेंबरशिप का जिम्मा मिला है, आप मेंबरशिप दीजिए, इसमें कहीं कोई अपने यूनियन का मेंबरशिप दीजिए, अपने संगठन को मजबूत कीजिए, बस इतना भर कहना है। और ये संगठन चलाने के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं। आपका सब मेंबरशिप का पैसा नीचे से लेकर ऊपर तक जाता है, दिल्ली तक जाता है वो पैसा, तभी आपके यूनियन को मजबूती मिलती है। इतने कह करके फिर मिलेंगे मैसेज के माध्यम से, सामने सामने, इन्हीं बातों के साथ। इनकलाब जिंदाबाद।